नमस्कार, Traders Diary में स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ आशीष चतुर्वेदी।
और नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कुशल गुप्ता। या फिर यूरोप को और एशियन क्यूज के लिहाज से भी निकाई में बहुत ही शानदार तेजी अभी बनती हुई नजर आ रही है। हालांकि गिफ्ट निफ्टी ऑलमोस्ट सुस्ती के साथ कारोबार अभी करते हुए नजर आ रहे हैं, बट हमारे बाजारों का जिस तरह का रनअप रहा है पिछले पूरे हफ्ते, वो आप देखिए इस हफ्ते भी हो सकता है कि जो ग्लोबल क्यूज पहले आते हुए नजर आ रहे हैं उसके बेसिस पर ओपनिंग अच्छी होने की संभावना जताई जा रही है। बट ऑफकोर्स निकाई आप देखिए ऑलमोस्ट साढ़े पांच सौ अंकों का दमदार उछाल अभी दिखाते हुए नजर आ रहे हैं। लगभग डेढ़ परसेंट से ज्यादा की तेजी है। डाउ जोन्स की मैं बात कर रहा था तो वहां पर भी अच्छी खासी गेंस आपको शुक्रवार के सत्र में बनते हुए नजर आए। Almost point four point five percent तक की तेजी डाउ जोन्स में बनी। साथ ही नैस्डैक में भी आधे परसेंट के गेंस के साथ आपको कारोबार होता हुआ नजर आ रहा था। एक बार यूरोपियन मार्केट्स भी नजर डाले तो वहां पर औसतन ये जो इंडाइसेस है तीनों के तीनों हरे निशान में ही बंद होने में सफल हुए और इनफैक्ट वो ऑलमोस्ट one point three percent के गेंस कैक फोर्टी आपको दिखाता हुआ नजर आया और पौने एक परसेंट के गेंस पर जर्मनी का इंडेक्स भी बैठा था। तो ऑफकोर्स यहाँ पर काफी शानदार तेजी यूरोपियन मार्केट्स पर भी आती हुई नजर आई है, तो वहां से भी अच्छे संकेत है। एंड हमारे कैश मार्केट में तो एफ I S की अगेन खरीदारी का आंकड़ा आया है, करीबन छत्तीस सौ करोड़ रुपए का कैश मार्केट में यहाँ पर खरीदारी आती हुई दिख रही है। तो जो फोमो वाली फीलिंग थी एफ I S की, वो हो सकता है कि इस महीने आपको होती हुई दिखे। बट ऑफकोर्स ये थोड़ा सा आप कह सकते हैं कि हॉलिडे सीजन का मूड माहौल है एफ I S के लिए ज्यादातर। एंड एक्सपेक्टेशंस यहाँ पर ये बन रही है कि पंद्रह दिसंबर के पहले, यानी कि जो बचे हुए आगे पांच दिन है, ये या आप कह सकते हैं इस हफ्ते हो सकता है कि आपको ज्यादा से ज्यादा खरीदारी भी देखने को मिले एफ I S की तरफ से। तो ऐसी एक्सपेक्टेशंस है, अब देखना है कि क्या फाइनल फिगर्स आते हैं। बट ऑफकोर्स जो हमारे बाजारों के लिए क्यूज दिख रहे हैं वो तो काफी बेहतरीन साइड पर देखने को मिल रहे हैं। तो मेरी सूची में सभी के सभी यहाँ पर खरीदारी के ही कॉल्स हैं। जिस तरह का मूड माहौल है, आशीष आप कैसे देख रहे हैं बाजारों को कारोबारी हफ्ते के पहले दिन और किस तरह की आपकी रणनीति है?
देखिए, रणनीति बिल्कुल आप ही की तरह है, खरीदारी करनी है। दस के दस स्टॉक आइडियाज खरीदारी वाले हैं, खबरों वाले चुने हैं। लॉन्ग टर्म के लिहाज से भी कुछ स्टॉक्स हैं जो फोकस लिस्ट में लगातार बने रहते हैं और साथ में खबरों के लिहाज से टेक्निकल तौर पर भी लिस्ट को शामिल किया है। आ, सब कुछ बढ़िया है। यू एस के मार्केट्स में क्लोजिंग शुक्रवार को ठीक ठाक देखने को मिली थी, लेकिन गिफ्ट निफ्टी अभी थोड़ा सा ट्रिकी हो रहा है। आ, गिरावट नहीं है लेकिन लाल निशान में है, बारह अंकों का कट यहाँ पर आपको देखने को मिला। तो इसी नोट के साथ कर लेते हैं शुरुआत। कैश की कैटेगरी हमारी जो पहली कैटेगरी होती है, यहाँ पर जो पहला स्टॉक है वो बता रहा हूँ Subros, जहाँ पर आपको करनी चाहिए खरीदारी। और ये Zee Business की जो एक्सक्लूसिव खबर थी इसके ऊपर मोहर लगती हुई नजर आ रही है कि जहाँ पर अगर आप देखें तो आगे जाकर ट्रकर्स के कैबिन में आपको अनिवार्य होगा ए सी लगाना। तो ये Subros जो कि इस सेगमेंट में लीडर है, इसको यहाँ पर आपको खरीदारी करनी चाहिए। साथ में अगर आप देखें तो इसके साथ एक और खबर आज खबर आ जाइए कि जहाँ पर रेलवे से पच्चीस करोड़ रुपए का जो है ऑर्डर मिला है, जहाँ पर coach roof mounted air conditioners लगाने के लिए इन्हें ऑर्डर मिला है। ऑर्डर की वैल्यू छोटी है लेकिन टेक्निकल्स काफ़ी अच्छे और हमारी जो एक्सक्लूसिव खबर है इसके ऊपर भी मोहर लगी है। तो इसके चलते यहाँ पर आप करिए खरीदारी चार सौ पैंसठ रुपये के टारगेट के लिए और स्टॉप लॉस लगाना आपको चार सौ पैंतालीस रुपये का।
बिल्कुल, तो हमारी बड़ी खबर पर मोहर लगती हुई दिख रही है। सरकार की तरफ से अब औपचारिक ऐलान भी कर दिया गया है। तो एक मैंडेटरी यहाँ पर जो नोट आता हुआ दिख रहा है गवर्नमेंट की तरफ से, वो एक अक्टूबर दो हज़ार पच्चीस से ट्रकर्स के लिए उनके कैबिन में आपको ए सी अनिवार्य करना होगा। तो साथ ही यहाँ पर Subros पर तो फोकस कर कर चलना ही है, और एक इससे जुड़ा हुआ स्टॉक है इस खबर से जो मैं आपको आगे बताऊंगा, मैंने अपनी सूची में शामिल किया है। But of course cash segment में सबसे पहला कॉल मैंने लिया है फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज पर, फिनोलेक्स पाइप्स, यहां पर आपको खरीदारी करने की राय है। दरअसल यहां पर एस बी आई म्यूचुअल fund ने कई स्कीम्स के तहत लगभग आधे परसेंट तक की हिस्सेदारी इन्होंने खरीदी है। सात दिसंबर को ओपन मार्केट के जरिए यहां पर यह हिस्सेदारी बढ़ाई गई है और अब हिस्सेदारी इनकी पाँच पॉइंट तीन परसेंट हो गई है, चार पॉइंट आठ परसेंट से बढ़कर। तो मुझे लग रहा है कि इस वजह से फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज पर आज अच्छा खासा तेजी का रुझान बन सकता है। दो सौ बारह रुपए की क्लोजिंग रही है, दो सौ अट्ठारह रुपए का टारगेट बनाइए, दो सौ आठ रुपए का आपको रखना है स्टॉप लॉस। चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगली कैटेगरी जो हमारी डेरिवेटिव स्पेस की होती है, और इसमें आज का जो फ्यूचर्स है उस कैटेगरी में मैंने स्टॉक चुना है इंडिया सीमेंट्स का। यहां पर आपको कर कर चलनी है खरीदारी। दरअसल सीमेंट स्टॉक तो वैसे भी फोकस में है, हम लगातार आपको बताए बताते हुए नजर आ रहे हैं। काफी सारे छोटे मझौले सीमेंट स्टॉक्स पर भी हमारी नजर है, but of course F and O ban list से ये काउंटर बाहर होता हुआ दिख रहा है, तो मुझे लग रहा है कि इस वजह से आज यहाँ पर अगेन डेरिवेटिव स्पेस में अच्छी पोजीशंस आपको बनने के लिए तैयार है, नई पोजीशंस इनफैक्ट मैं कहूंगा, और इसी वजह से इंडिया सीमेंट्स मैंने इस स्टॉक को चुना है। सेक्टर फोकस में है, दो सौ अस्सी रुपए का टारगेट बनाइए, दो सौ इकहत्तर रुपए का आपको रखना है स्टॉप लॉस।
दो सौ इकहत्तर के स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पर फोकस करके चल सकते हैं। फ्यूचर्स में खरीदना है, I T pack में पसंद आ रहा है एम्फेसिस, और पूरा निफ्टी I T index अगर आप देखें तो टेक्निकल तौर पर काफ़ी मजबूत नजर आता है। और शो के दौरान याद आता है कि हम दोनों ने काफ़ी निचले स्तरों पर लगातार खरीदारी की राय दी, और जब कोई बात नहीं कर रहा था I T stocks की तब आपको लगातार L T T S F, First Solution जैसे स्टॉक्स हमने आपको बताए थे, वहाँ से तेज़ी रिटर्न काफ़ी बढ़िया है। अब फ्यूचर्स में आप खरीदारी कीजिए, एम्फेसिस के फ्यूचर में दो हज़ार चार सौ अस्सी रुपये का टारगेट होगा और दो हज़ार चार सौ दस रुपये का आपको लगाना है स्टॉप लॉस। तेजी बढ़िया देखने को मिल सकती है, खरीदे ना खरीदे निफ्टी I T का चार्ट एक बार जरूर देखिएगा। बढ़ते हैं ऑप्शंस की ओर, तो ऑप्शंस के लिहाज से देखिए टेक्निकली बड़ा ही परफेक्ट स्टॉक नजर आया जहां पर आपको अच्छे गेंस देखने को मिल सकते हैं और ऑप्शंस में कन्विक्शन यहां पर काफी ज्यादा है। पचानवे रुपए की कॉल ऑप्शन खरीदने की आपको संवर्धन मदरसन इंटरनेशनल में, क्योंकि टेक्निकल तौर पर अगर आप देखेंगे तो डेली चार्ज पर यहाँ पर एक डाउनवर्ड स्लोपिंग चैनल बना हुआ था, उस चैनल के ऊपर स्टॉक ने ब्रेकआउट दे दिया है, तो कंफर्मेशन है कि जो छोटे समय का करेक्शन यहाँ पर आपको देखने को मिला था। वैसे भी अगर आप देखें तो बड़ा हाई ग्रोथ स्टॉक है, काफी लंबे समय से चला नहीं है, कन्विक्शन यहाँ पर आ रहा है खरीदारी करने के लिए, तो टारगेट है काफी ऊंचे, छह रुपए तक के टारगेट्स आपको कॉल ऑप्शन में देखने को मिल सकते हैं। साढ़े तीन रुपए का आपको लगाकर चलना होगा स्टॉप लॉस।
बिल्कुल आशीष, तो ऑप्शन कैटेगरी में आपको auto ancillary, in fact global auto ancillary Motherson Sumi पर आपको फोकस कर कर चलना है। चलिए मेरी तरफ से यहाँ पर बेस्ट ऑप्शन कैटेगरी में मैंने स्टॉक चुना है एच सी एल टेक का। तो आशीष, आप I T stocks की बात कर रहे थे और I T stocks में आप स्पेसिफिकली देखें तो हम शुक्रवार के सत्र में भी लिंक कर कर बता रहे थे कि यहाँ पर किस तरह से जो टीयर टू कंपनियां हैं, यानी कि जो मझौली कंपनियां हैं, वहां पर अच्छे गेंस देखने को मिल रहे हैं। ऑफ कोर्स और नतीजों का जो शुरुआत होता है उसमें मेजर सेक्टर सबसे पहले I T counters का ही होता है। तो एक्सपेक्टेशंस आगे यही है कि यहाँ पर आगे चलकर भी एक अच्छा खासा टर्न अराउंड आपको देखने को मिल सकता है, तो उस पर तो फोकस कर कर चलना ही है। बट इंटरडे के लिहाज से एच सी एल टेक पर आज फोकस कर कर चलिए। यहाँ पर शुक्रवार के सत्र में भी काफी अच्छा खासे गेंस देखने को मिले थे, ऑलमोस्ट पौने तीन परसेंट तक की शानदार तेजी एच सी एल टेक पर बनती हुई नजर आई थी। खरीदारी कर कर चलिए, आज भी तेजी का मोमेंटम बरकरार रह सकता है। तेरह सौ सत्तर रुपए का कॉल ऑप्शन खरीदिए, साढ़े इकतीस रुपए के आसपास उपलब्ध है, पचास रुपए का टारगेट बनाना है और साथ ही तेईस रुपए का आपको रखना होगा स्टॉप लॉस।
बढ़ते हमारी अगली कैटेगरी यानी टेक्नोपिक की तरफ, कुशल बताइए।
बिल्कुल आशीष है, तो I T counters पर ही फोकस है तो और मिड कैप I T कंपनियों में परसिस्टेंट सिस्टम्स एक और ऐसा काउंटर है जो मुझे काफी पसंद आ रहा है, यहाँ पर भी खरीदारी करने की राय है। दरअसल अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर शुक्रवार के सत्र में अच्छे खासे गेंस तो ऑफकोर्स देखने को मिले थे ही, बट साथ ही एक्सपेक्टेशंस अब ये बन रही है, कुछ रिपोर्ट्स ऐसी आती हुई दिख रही है कि एनएससीआई एनएससी के जो I T arm है उसको हो सकता है कि परसिस्टेंट सिस्टम्स आगे खरीदता हुआ नजर आए। तो मार्केट में रिपोर्ट चल रही है, हो सकता है कि इस वजह से इस र्यूमर के बेसिस पे यहाँ पर आगे चलकर और खरीदारी आपको देखने को मिला। हालांकि कंपनी की तरफ से क्लैरिफिकेशन आया है कि वो स्पेकुलेशन पर जवाब नहीं देते हैं, बट ऑफकोर्स उन्होंने ये कहा है कि कंपनी लगातार ये अपॉर्चुनिटीज खोजती रहती है कि जहां पर उनको आगे चलकर एक्विजिशंस का बड़ा फायदा होता हुआ नजर आए। तो उन्होंने क्लियरली डिनाई भी नहीं किया, बट ऑफकोर्स स्पेकुलेशंस पर उन्होंने कहा है कि वो कॉमेंट नहीं कर सकते हैं। But of course Persistent Systems जिस तरह की खरीदारी आपको शुक्रवार के सत्र में बनी थी, मुझे लग रहा है कि आज भी जारी रह सकती है और छियासठ सौ चालीस रुपए ये आपके लिए आज का टारगेट बनना चाहिए। टेक्निकल चार्ट्स के आधार पर चौंसठ सौ रुपए का आपको रखना होगा स्टॉप लॉस। आशीष, आप क्या ले रहे हैं?
देखिए स्टॉक चुना है जे एस डब्ल्यू स्टील, जहां पर टेक्निकल्स काफी मजबूत नजर आ रहा है, बहुत बढ़िया लग रहा है, शानदार लग रहा है। इनफैक्ट मेटल स्पेस में अगर आप देखें तो one of the strongest chart है जो फिलहाल आपके लिए विजिबल है। अब आज इसको चुनने का कारण ये कि जो शुक्रवार की क्लोजिंग देखने को मिली है, वीकली कैंडल है, ऑल टाइम हाई की क्लोजिंग देखने को मिली है, अनडिस्प्यूटेड पैरामीटर है। काफी समय से आपको पता है कि जो बड़े स्टॉक्स हैं, टेक्निकल अच्छे स्टॉक्स हैं, जब ऑल टाइम हाई की क्लोजिंग मिलती है तब एक बड़ा लीप ऑफ ग्रोथ यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। तो जे एस डब्ल्यू स्टील करेंगे खरीदारी आठ सौ अस्सी रुपए के टारगेट के लिए, स्टॉप लॉस लगाएंगे आठ सौ बीस रुपए का। टेक्निकल चार्ट काफी शानदार है, इसी के चलते यहाँ पर करनी है आपको खरीदारी। अब बढ़ते हमारी अगली पिक की ओर जो कि है फंडा पिक, और फंडा पिक के लिहाज से मैंने चुना है ब्लू डार्ट, और ये स्टॉक ऐसा है जो पिछले हफ्ते भी लिस्ट में शामिल रहा था।
यहाँ पर आपको खरीदारी करनी है। सबसे पहले अगर आपको बताऊं तो एक खबर आई है, खबर से पहले आप देखिए कि कंपनी के जो प्रमोटर है वो डी एच एल है, जो कि दुनिया में नंबर वन है लॉजिस्टिक स्पेस में। और पिछले पाँच साल में अगर आप देखें तो कंपनी का मुनाफा डिसेंट ट्वेंटी परसेंट सी ए जी आर की ग्रोथ से लगातार बढ़ता गया है। ये अपने आप में काफ़ी अच्छा है। इसी के साथ अगर आप देखें तो बोर्ड ने दो लीज्ड विमानों की खरीद को मंजूरी दे दी है और इसी के साथ इनकी जो फ्लीट में एडिशन है वो काफ़ी अच्छा हो गया है। तो यहाँ पर आपको खरीदारी करनी है, छः से नौ महीने का समय देना है। स्टॉक के अंदर क्षमता है कि आठ हज़ार के पार जाए। ब्लू डार्ट यहाँ पर आपको करना है निवेश।
चलिए ब्लू ब्लू डार्ट में निवेश कर कर चलने की राय आ रही है। एंड ऑफ कोर्स यहाँ पर जिस तरह से खबरें आ रही है उससे भी कंपनी को काफ़ी पॉजिटिविटी मिलेगी आगे चलकर। चलिए मेरी तरफ से फंडा पिक के लिहाज से प्राइकॉल ये कंपनी मैंने चुनी है, यहाँ पर खरीदारी कर कर चलिए। ऑटो एंसिलरी स्पेस की कंपनी है, इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर्स बनाती है जो कि आप स्पीडोमीटर्स वगैरह देखते हैं तो ये पूरा का पूरा सेटअप उसका बनाती है और यहाँ पर ओ ई एम्स को ये सप्लाई भी करती हुई नजर आती है और साथ ही रिप्लेसमेंट मार्केट में भी इनका काफ़ी बड़ा शेयर है। आगे चलकर यहाँ पर और अच्छी तेजी बन सकती है क्योंकि यहाँ पर जो पब्लिक शेयर होल्डर है एक ने बेचा है और दूसरे ने जो खरीदा है उसमें गोल्डमैन सैक्स शामिल है और गोल्डमैन सैक्स ने लगभग ढाई परसेंट हिस्सेदारी प्राइकॉल में अब ये खरीदते हुए नजर आ रहे हैं। तीन सौ तैंतीस रुपए के प्राइस पर इन्होंने ये डील की है। तीन सौ इकतालीस रुपए की क्लोजिंग आपको देखने को मिली है और मुझे लग रहा है कि यहाँ पर अच्छी खासी तेजी आगे चलकर आपको देखने को मिल सकती है क्योंकि इनका जो वर्टिकल है driver information and connected vehicle solutions, आगे चलकर अगर ई वी का बड़ा फोकस बनता है, सरकार तो ऑफ कोर्स पुश कर ही रही है इस चीज को, बट आगे चलकर अगर पब्लिक की तरफ से भी एक्सेप्टेंस बढ़ती है तो यहाँ पर इनकी जो प्रोडक्ट्स हैं उसकी डिमांड जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ती हुई नजर आ सकती है। रिटर्न ऑन इक्विटी के लिहाज से भी देखेंगे तो हेल्दी अठारह साढ़े अठारह परसेंट की ग्रोथ आपको देखने को मिली है। साथ ही पी के लिहाज से भी रिलेटिवली अगर आप अन्य ऑटो एंसिलरी से कंपेयर करेंगे अभी भी काफ़ी सस्ते वैल्यूएशन पे है, चौंतीस के आसपास के पी पर उपलब्ध है। साथ ही यहाँ पर आप देखिए तो ऑलमोस्ट डेट फ्री कंपनी है एंड एफ आईज और डी आईज की हिस्सेदारी भी लगभग साढ़े नौ परसेंट तक की हमें अभी तक देखने को मिली है। तो मुझे लग रहा है कि इस वजह से आपको खरीदारी करने की राय है लंबी अवधि के लिए। अगले एक साल में चार सौ रुपए के टारगेट्स कंफर्टेबली आपको प्राइकॉल में अचीव हो सकते हैं। बेहतरीन फंडा पिक है, यहाँ पर निवेश कर कर चल सकते हैं। अब जब निवेश की बात निकली है तो यहाँ पर फंडामेंटली तो हमें जो स्टॉक पसंद आते हैं वो हम आपको बताते ही है। साथ ही इन्वेस्टमेंट की कैटेगरी के लिहाज से भी लंबी अवधि के लिए एस बी आई लाइफ यहाँ पर खरीदारी करने की राय है। अगले एक साल में अट्ठारह सौ रुपए के टारगेट्स भी अब ये दिखा सकता है। बेहतरीन पेरेंटेज तो हम है ही है। इनफैक्ट यहाँ पर जिस तरह का जे वी एस बी आई और साथ ही जो बी एन पी पारिबास कार्डिफ ऐसे है उनके बीच में यहाँ पर ये कंपनी बनी है और मुझे लग रहा है कि एस बी आई लाइफ आगे चलकर भी अच्छे खासे गेन्स आपको दिखा सकता है। रिटर्न ऑन इक्विटी के लिहाज से भी चौदह परसेंट चौदह पंद्रह परसेंट के आर ओ ई पर ये कारोबार करते हुए नजर आते हैं। एंड साथ साथ आप कंपनी के आगे चलकर ओवरऑल जो ग्रोथ प्रोस्पेक्ट्स नजर आ रहे हैं स्पेसिफिकली अगले तीन चार महीनों के लिए वो भी काफी शानदार हो सकते हैं क्योंकि लाइफ इंश्योरेंस स्पेस हम देखते ही हैं हिस्टोरिकली जो जी एफ एम मंथ होते हैं, जो फर्स्ट क्वार्टर होता है कैलेंडर ईयर कोई भी कैलेंडर ईयर का। मुझे लग रहा है कि उस वजह से यहाँ पर अच्छी खासी तेजी आपको देखने को मिल सकती है। और एफ आईज और डी आईज की तो क्या कहने, ऑलमोस्ट चालीस परसेंट की हिस्सेदारी एफ आईज और डी आईज दोनों मिलाकर यहाँ पर होल्ड करते हुए नजर आते हैं। और जिस तरह से पेरेंटेज है तो ऑफकोर्स आगे चलकर इनको ओवरऑल अपने प्रोडक्ट सेलिंग में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। तो अगले एक साल में एस बी आई लाइफ पर फोकस कर कर चलिए, अट्ठारह सौ रुपए के टारगेट के लिए खरीदारी करिए।
बढ़िया स्टॉक, बेहतरीन अठारह सौ रुपए के अच्छे टारगेट्स। एस बी आई लाइफ ये स्टॉक है जो रडार पर रखेंगे। निवेश के लिहाज से मुझे पसंद है सरकारी company shipping corporation of India, जहां पर टेक्निकल्स का सपोर्ट और फंडामेंटल्स तौर पर भी अगर आप देखें तो भारत की one of the largest shipping companies में से एक है। इनके पास कंटेनर्स काफ़ी ज़्यादा है, तो यहाँ पर आप खरीदारी करके चल सकते हैं। वैल्यूएशन का भी कंफर्ट है इतनी अच्छी तेज़ी के बाद, क्योंकि ये साल शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के लिए काफ़ी अच्छा रहा है। लगातार इस स्टॉक के अंदर आपको तेज़ी देखने को मिली, लेकिन इसके बाद भी अगर आप देखें तो एक कंफर्ट आ रहा है। जिस प्रकार से अगर आप price market cap to sales का आंकड़ा देखें, प्राइस टू बुक का आंकड़ा देखें, अभी तक का डिविडेंड का ट्रैक रिकॉर्ड देखें, सब कुछ अच्छा है, कंफर्टेबल है। यहाँ पर आपको खरीदारी करके चलना चाहिए। दो सौ रुपये तक के जो टारगेट्स हैं आपको देखने को मिल सकते हैं, लेकिन स्लो मूवर है। एक दिन में कभी बड़ा मूव आ गया तो आ गया, लेकिन ज़्यादातर ये स्टॉक जो है साइडवेज ही रहता है। तो बारह महीने यानी एक साल का समय आपको यहाँ पर देके निवेश करना चाहिए शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया में। अब बढ़ते हैं हमारी अगली कैटेगरी की ओर, जो कि है खबरों की। तो खबरों के लिहाज से मैंने चुना है मझगांव डॉक, जहां पर अगर आप देखें तो जब भी तेजी आती है सिर्फ और सिर्फ बड़ी तेजी आती है। खबर आई है कि कंपनी को जो है ग्यारह सौ पैंतालीस करोड़ का जो है ऑर्डर मिला है, जहां पर रिप्लेसमेंट ऑर्डर है ये पाइपलाइन प्रोजेक्ट के लिए, सब सी प्रोजेक्ट माना जा रहा है। तो यहाँ पर अगर आप देखें तो क्षमता है स्टॉक के अंदर कि बड़ा ऑर्डर विन है, साइज के लिहाज से छोटा नहीं है, ग्यारह सौ पैंतालीस करोड़ का, और अपने आप में काफ़ी अच्छा है। और एक डाइवर्सिफिकेशन तौर पर देखा जाएगा तो हो सकता है कि लगातार पिछले कुछ दिनों से जो है स्टॉक चौप ही रहा है, आज यहाँ पर आपको तेजी देखने को मिल सकती है, तो खरीदारी करेंगे। टारगेट है मेरी तरफ से दो हज़ार एक सौ बीस रुपए का और स्टॉप लॉस लगाना आपको दो हज़ार चालीस रुपए का।
बिल्कुल, तो लगातार हमारी फोकस लिस्ट में ये काउंटर रहा है, बेहतरीन स्टॉक यहाँ पर और उनके लिए खबर जो आती हुई दिख रही है वो भी काफी शानदार है। खरीदारी कर कर चलिए खबरों के लिहाज से मजगांव डॉक पर। चलिए मेरी तरफ से इसी कैटेगरी में स्टॉक चुना है अंबर एंटरप्राइजेस का। तो Subros के साथ साथ अंबर एंटरप्राइजेस में भी आपको खरीदारी करने की राय है। एक अक्टूबर दो हज़ार पच्चीस से सभी एन टू और एन थ्री गाड़ियों में गाड़ियों के लिए जो ड्राइवर केबिन है उसमें ए सी अनिवार्य हो जाएगा। तो यहाँ पर जो ट्रक्स में ए सी अनिवार्य करने की बात हुई थी पहले, जो हमने आपको बताई थी, और उस खबर पर मुहर लगती हुई दिख रही है। एंड ऑफ कोर्स यहाँ पर जो सरकारी नोटिफिकेशन अब आता हुआ दिख रहा है, आपको अंबर एंटरप्राइजेस के भी बारे में बताऊं तो यहाँ पर भारत में ये sleekest roof mounted bus air conditioner बनाने में इनकी बादशाहत कायम है। एंड ऑफ कोर्स यहाँ पर आगे चलकर ट्रक्स में भी जो लगते हुए नजर आएंगे एसी कैबिन्स, हो सकता है कि अंबर एंटरप्राइजेस में की भी उसमें बड़ी भूमिका आपको आगे चलकर आती हुई नजर आए। इसी वजह से खरीदारी कर कर चल सकते हैं। इकतीस सौ रुपए के आसपास की क्लोजिंग रही है। इंट्राडे टारगेट्स के लिए तीन हजार दो सौ रुपए के टारगेट बनाकर चलने हैं और तीन हजार साठ रुपए का आपको रखना होगा स्टॉप लॉस।
बढ़ते हैं हमारी आखिरी कैटेगरी यानी my choice की तरफ, और यहाँ पर जो पहला स्टॉक है लिस्ट में वो है शॉपर स्टॉप, जहाँ पर अगर आप देखें तो खबरों का सपोर्ट है और साथ में अगर आप देखें तो टेक्निकल्स काफी शानदार लग रहे हैं। शुक्रवार को भी मुझे याद आता है कि स्टॉक मैंने आपको बताया था। अब यहाँ पर देखिए गुड ग्लैम ग्रुप के साथ इन्होंने जो है कोलैबोरेशन कर दिया है। ये एक कुछ तो मेकअप बनाने का जो है ये इनका कारोबार है, इसी के साथ जो है कोलैबोरेशन है। तो यहाँ पर खरीदारी करनी है सात सौ तीस के टारगेट के लिए, स्टॉप लॉस लगाना है आपको राउंड फिगर सात सौ रुपये का। अब बढ़ते हैं अगले स्टॉक की तरफ। तो यहाँ पर मैंने शेवियोट को चुना है, जहाँ पर अगर आप देखें तो स्टॉक के अंदर टेक्निकल तौर पर भी ठीक ठाक लग रहा है और जो खबर आ रही है कि मैंडेटरीली आगे जाकर जो जूट की पैकेजिंग को सरकार बढ़ावा दे रही है, इसका एक इम्पैक्ट है। तेरह सौ बीस रुपये का टारगेट, बारह सौ पचास का स्टॉप लॉस। और आखिरी स्टॉक की लिस्ट में I T space है फर्स्ट सोर्स सोल्यूशन, जहाँ पर टेक्निकल्स का सपोर्ट है। आ, खरीदारी करनी है एक सौ इक्यासी रुपये के टारगेट के लिए, स्टॉप लॉस लगाना है एक सौ बहत्तर रुपये का।
चलिए माई चॉइस कैटेगरी में मेरी तरफ से भी तीनों के तीनों खरीदारी के कॉल्स हैं। सबसे पहला है अल्ट्राटेक सीमेंट है। यहाँ पर पिछले एक महीने का चार्ट स्ट्रक्चर भी आप देखेंगे तो काफी शानदार अपमूव देखने को मिला है। छियासी सौ रुपये से बढ़कर अब चौरानवे सौ रुपये के आसपास आ चुका है और फर्दर तेजी के लिए तैयार हो रहा है। छियानवे सौ अस्सी रुपये का टारगेट बनाइए आज के लिए, तिरानवे सौ रुपए का रखना है आपको स्टॉप लॉस। दूसरा कॉल है इंडसइंड बैंक पर, यहां पर भी खरीदारी करनी है। पिछले छह महीनों का चार्ट मूवमेंट देखेंगे या फिर वाई टी डी आप देखिए तो तेरह परसेंट से तेईस परसेंट तक की ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी और इसी वजह से इंडसइंड बैंक एक अच्छा काउंटर है लंबी अवधि के लिए भी निवेश करने के लिए। बट ऑफकोर्स इंट्राडे पर भी जिस तरह का मूव आता हुआ नजर आ रहा है, मुझे लग रहा है कि अच्छी तेजी आज भी बन सकती है। पंद्रह सौ साठ रुपए के टारगेट के लिए खरीदारी करनी है और पंद्रह सौ रुपए का आपको रखना है स्टॉप लॉस। और आखिरी कॉल है चोलामंडलम इन्वेस्टमेंट एंड फाइनेंस पर, यहाँ पर भी एन बी एफ सी कैटेगरी का ये एक बेहतरीन काउंटर है। इसके पहले भी मैंने आपको ये काउंटर बताया है। मोमेंटम काफी बेहतरीन था, शुक्रवार के सत्र में ऑलमोस्ट तीन परसेंट तक की तेजी रही थी। खरीदारी कर कर चलिए बारह सौ रुपए के टारगेट के लिए, आज भी मोमेंटम बरकरार रह सकता है ग्यारह सौ पचास रुपए के स्टॉप लॉस के साथ।
हम्म तो चलिए जो बीस स्टॉक्स हैं इनकी फोकस लिस्ट हो गई है तैयार, और अगर आपने कोई भी स्टॉक या कोई भी लेवल मिस कर दिया है तो पहले जल्दी से आप देखिए रिकैप। कैश का स्टॉक है लिस्ट में Subros एम्फेसिस के फ्यूचर्स में करेंगे खरीदारी और संवर्धन मदरसन इंटरनेशनल पचानवे रुपए की कॉल ऑप्शन खरीदेंगे। टेक्निकली पसंद आ रहा है J S W steel, blue dart में करेंगे फंडामेंटल तौर पर निवेश, और निवेश के लिहाज से और बेहतरीन स्टॉक है shipping corporation of India, Mazagon dock में खबरों का असर है। शॉपर स्टॉप में आएगी तेजी, शेवियोट जो शुक्रवार के हाइज हैं इसे टेस्ट कर सकता है, और फर्स्ट ऑफ सोल्यूशन यहाँ पर भी करनी है खरीदारी। इन दस स्टॉक में मेरा कन्विक्शन सबसे ज्यादा है मदरसन, पचानवे रुपए की कॉल ऑप्शन खरीदेंगे छह रुपए के टारगेट के लिए।
चलिए कैश बेस में फिनोलेक्स इंडस्ट्रीज में खरीदारी कर कर चलिए, यहाँ पर अच्छा संस्थागत निवेशक ने खरीदारी की है। साथ ही फ्यूचर्स में इंडिया सीमेंट से या फिनो बैनलिस्ट से बाहर आता हुआ दिख रहा है। साथ ही ऑप्शंस कैटेगरी में एच सी एल टेक काफी पसंद आ रहा है, चार्ट स्ट्रक्चर पर भी बेहतरीन मजबूती है और टेक्नोपिक के लिहाज से परसिस्टेंट सिस्टम से यहाँ पर भी I T counter पर नजर रखिए। प्राइकॉल लंबी अवधि के लिए पसंद आ रहा है, चार सौ रुपए के टारगेट के लिए निवेश कर कर चलिए। साथ ही इन्वेस्टमेंट कैटेगरी में एस बी आई लाइफ भी पसंद है अठारह सौ रुपए के टारगेट के हिसाब से। अंबर एंटरप्राइजेस खबरों के लिहाज से फोकस में रहने वाले हैं और माई चॉइस कैटेगरी में अल्ट्राटेक सीमेंट समेत इंडसइंड बैंक और चोलामंडलम इन्वेस्टमेंट एंड फाइनेंस में आपको कर कर चलनी है खरीदारी। और इन सब में आज के लिए जो मेरा बेस्ट पिक बन रहा है वो है प्राइकॉल पर, ऑटो एंसिलरी कंपनी है और अगले एक साल में कंफर्टेबली आपको चार सौ रुपए के टारगेट्स यहां पर अचीव होते हुए भी नजर आ रहे हैं। तो चलिए अब सभी स्टॉक्स और उनके लेवल्स का हमने आपको रिकैप तो कर कर बता दिया है इस शो में, बट बाजारों को लेकर आपकी किस तरह की रणनीति बननी चाहिए ये काफी ज्यादा अहम हो जाती है। कारोबार हफ्ते के पहले दिन काफी सारी सेंट्रल बैंकों की पॉलिसी भी आने वाली है इस हफ्ते, तो देखना होगा कि हमारे बाजार किस तरह से ट्रेड करते हुए नजर आते हैं। बट बहरहाल ग्लोबल संकेत काफी मजबूत है, इन सभी संकेतों को किस तरह से आपको डिकोड करना है और कैसे रणनीति बनानी है समझने के लिए सीधे चलते हैं शेयर बाजार लाइव में अनिल सर और दीप के पास। फिलहाल दीप हमारे साथ जुड़े हुए हैं। Good morning Deep.
Good morning Kushal, good morning Ashish. जबरदस्त एक्शन पिछले हफ्ते का रहा हमारे बाजारों के लिए, नए रिकॉर्ड्स पे रिकॉर्ड्स आ रहे हैं, ग्लोबल मोमेंटम अभी भी बरकरार है, तो क्या ये एक और रिकॉर्ड ब्रेकिंग हफ्ता हो सकता है हमारे बाजारों के लिए? इस पर है फोकस।